ओके, सो हम इस वीडियो लेक्चर में देखने वाले हैं KEN RIVER के ऊपर। तो KEN RIVER रिलेटिवली बहुत सिंपल है। हमने अभी तक देखा है बेटवा रिवर, चंबल रिवर और तवा रिवर, और भी बहुत सारे रिवर्स देखे हैं, बट ये तीन काफ़ी बड़े थे। तो उसके कंपैरिजन में KEN RIVER बहुत ही सिंपल है। और KEN RIVER की सबसे जो बड़ी खासियत है वो है केन बेटवा इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट। वो मैं दूसरे लेक्चर में सिखाऊंगा, तो वो इस लेक्चर में नहीं आएगा, दूसरे लेक्चर में आएगा, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा डाइवर्स टॉपिक है, बहुत बड़ा टॉपिक है। तो मैंने सोचा कि वो बेटर रहेगा कि वो अलग ही वीडियो बन जाए। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली ये बहुत ही इजी रिवर है और ये स्टार्ट होता है आपका कटनी ज़िला से। ठीक है, तो आप ये देख रहे हो, ये है आपकी KEN RIVER, ये पूरा है KEN RIVER, और ये बेसिकली ये है आपकी यमुना रिवर। ठीक है, तो ये स्टार्ट होता है कटनी से और फिर उसके बाद जाता है पन्ना में, और आपका जो छतरपुर है और पन्ना के बीच में ये बाउंड्री बनाता है। उसके बाद ये एग्जिट लेता है सीधे यूपी में। यूपी में ये बंदा नामक एक डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पे जाकर ये यमुना में जाके मिल जाता है। तो थोड़ा डिटेल में देखते हैं। तो अभी तो ये बस छोटा सा सिंपल सा इंट्रो था, अब थोड़ा डिटेल में देखते हैं। अच्छा, तो हमने देखा था कि कटनी में स्टार्ट होता है आपका, कटनी जिला में स्टार्ट होता है आपका KEN RIVER। अब KEN RIVER को थोड़ा और डिटेल में देखते हैं कि इसका उद्गम स्थल कहाँ पे। तो होता क्या है कि ये है आपका कटनी जिला, उसके अंदर एक तहसील है रिती तहसील। रिती तहसील के अंदर ही एक विलेज है, एक गांव है, अहिरगावन नाम का एक गांव है। ठीक है, तो वहाँ से स्टार्ट होता है। ठीक है, बात की है, यह है आपका कटनी जिला, उसके अंदर एक तहसील है रिती तहसील, और उसके अंदर एक विलेज है, एक गांव है अहिर गांव। ठीक है, अहिर गांवन नाम का एक गांव है। तो वहाँ से आपका ये जो KEN RIVER है वो स्टार्ट होता है। ठीक है, स्टार्ट होता है आपका अहिरगा, अहिरगावन नाम का एक गांव से, और ये बेसिकली फ्लो होता है आपका पन्ना में। उसके बाद ये थोड़ा सा टच करता है, बेसिकली बाउंड्री बनाता है छतरपुर और पन्ना के बीच में। तो हमें वहाँ पे नहीं जाना अभी, अभी देखना है तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें। एक तो ये है, यहाँ पे आपका आता है बुंदेलखंड वाला प्लेट्यू, इस पूरे एरिया में आता है आपका बुंदेलखंड वाला प्लेट्यू। तो टेक्निकली आपका जो KEN RIVER है वो फ्लो होता है आपका बुंदेलखंड में, बुंदेलखंड वाला प्लेट्यू के ऊपर से फ्लो होता है। बुंदेलखंड प्लेट्यू के ऊपर ही आपका है कौन सा, Kaimur range. Kaimur range part है विंध्याचल रेंज का। तो क्वेश्चन बहुत जगहों से फ्रेम किया जा सकता है। सबसे पहले वो पूछेंगे कि आपका जो KEN RIVER है वो कौन से माउंटेन रेंज में ओरिजिनेट होता है। तो माउंटेन रेंज जहाँ पे ओरिजिनेट होता है वो है आपका विंध्याचल रेंज। कौन से हिल से स्टार्ट होता है वो है आपका कैमूर हिल रेंज। और फिर ये कौन से प्लेट्यू से बहता है या इवन कौन से प्लेट्यू से आप उसका ओरिजिन होता है, तो वो है बुंदेलखंड प्लेट्यू। ये तो आपका बेसिक्स है, मतलब आपको अगर थोड़ा आइडिया लग जाए कि कहाँ पे प्लेट्यू है, कहाँ पे माउंटेन रेंजेस है, कहाँ पे हिल्स है, तो आपको जल्दी से आइडिया लग जाएगा कि कहाँ से ये फ्लो होता है, आपको रटने की भी ज़रूरत नहीं है। आप मेरे वीडियो लेक्चर्स डेली देखते रहो, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा, GEOGRAPHY आपका परफेक्ट हो जाएगा, एमपी GEOGRAPHY, ठीक है। तो डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, जिला कौन सा है, वो है आपका कटनी। और आपका तहसील कौन सा है जहाँ से स्टार्ट होता है, वो है आपका रेती, ठीक है। और उसका बाद आपका जो गांव है वो है अहिर गांव, अहिर गांव नाम का एक गांव है, वहाँ से स्टार्ट होता है। अच्छा, अब देखते हैं कि कौन-कौन से स्टेट से ये निकलता है। तो हमने बात की थी ये दो स्टेट से निकलता है, एक तो है आपका एमपी और दूसरा है आपका यूपी, ठीक है। और डिस्ट्रिक्ट कौन-कौन से, एक तो कटनी में तो उसका स्टार्ट होता है, ओरिजिन होता है। फिर दूसरा है आपका पन्ना, पन्ना से ये बिल्कुल लिटरली उसकी जो ओवर द लेंथ है उसमें ये फ्लो करता है। और तीसरा है आपका छतरपुर, छतरपुर का टेक्निकली ये बाउंड्री बनाता है पन्ना के साथ, ठीक है। तो बेसिकली तीन डिस्ट्रिक्ट से ये जाता है। अच्छा, अब ये ख़त्म कहाँ होता है? ख़त्म होता है, ये एक गांव है चियल गांव, ठीक है। चियल गांव एक गांव है बंडा डिस्ट्रिक्ट यूपी में, और ये जहाँ के मिल जाता है यमुना में, ठीक है, यमुना में जाके मिल जाता है। और यहाँ से ही आपका जो रायसेन है, रायसेन से ही आपका जो बेटवा रिवर है वो भी स्टार्ट होता है। और इन दोनों के बीच में यहाँ पे कहीं आपका आने वाला है कौन सा, केन बेटवा रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट। उसके बारे में हम लोग डिटेल में देखेंगे, अलग ही वीडियो लेक्चर होगा बड़ा सा, ठीक है। वो थोड़ा बड़ा होना चाहिए क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, ठीक है, एमपी के लिए भी और नेशनल रिवर इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट के हिसाब से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये KEN RIVER के साथ मैंने मर्ज नहीं किया, ठीक है, बना हुआ है, अच्छा बड़ा वीडियो है, ठीक है, तो वो अपन देखेंगे दूसरे लेक्चर में। चलिए और चीज़ें देखते हैं, थोड़े फैक्ट्स देख लेते हैं इसके ऊपर। अच्छा, जो KEN RIVER है, ठीक है, जो KEN RIVER है उसके जो तट है, तट मतलब बिल्कुल तट पे आपको एक टाइप का प्रेशियस स्टोन्स मिलेंगे। तो ये है वो प्रेशियस स्टोन्स, ठीक है। इस प्रेशियस स्टोन्स को अगेट कहा जाता है, ठीक है, अगेट, ठीक है। अगर आपने किसी ने जियोमॉर्फोलॉजी पढ़ा है या GEOGRAPHY है या आपका जियोलॉजी ऑप्शनल है तो अगेट के बारे में आपको थोड़ा आइडिया होगा। और इसके ऊपर ये जो बेसिकली ये है आपके फॉसिल्स, ठीक है, प्लांट फॉसिल जो कि करीब करीब 10 मिलियन ईयर्स पुराने हैं। तो बेसिकली उनका मतलब कंप्रेस हो हो के वो इतने बड़े बढ़िया डिज़ाइन, नेचुरल डिज़ाइंस बनाते हैं। तो ये प्रेशियस स्टोन्स को क्या कहा जाता है, शाजार स्टोन, ठीक है, शजर स्टोन, ठीक है, S H A J A R, ये हिंदी नेम है, हिंदी या पर्शियन नेम है। तो रियल साइंटिफिक नेम है अगेट, ठीक है। तो ये बेसिकली ये वाले स्टोन्स फाउंड किए जाते हैं आपके KEN RIVER के तट पे। और ये सबसे ज़्यादा हाईएस्ट कॉन्सेंट्रेशन कहाँ पे है, ये जो स्टोन्स कहाँ पे फाउंड होते हैं वो है आपका यूपी में। यूपी में बंदा नाम का एक जगह है, बंडा नाम का एक जगह है, वहाँ पे ये मिलता है सबसे ज़्यादा। बंडा में ये ख़त्म होता है, ये आपका जो KEN RIVER है वो भी बंडा में यमुना के पास जाके ख़त्म होता है, ठीक है। अच्छा, अब KEN RIVER की हमने बात की थी कि ये आपका जो पन्ना नेशनल पार्क है उसके बीचों बीच से निकलता है, ठीक है, पन्ना नेशनल पार्क के बीचों बीच से निकलता है। और इस वीडियो लेक्चर के बाद ही आपका थ्री डी व्यू आएगा, three D Google map view आएगा। उसमें मैंने अच्छे से एक्सप्लेन भी किया है, मैंने अच्छे से दिखाया भी है कि KEN RIVER कैसे आपका जो पन्ना नेशनल पार्क है उसके बीचों बीच से निकला है, ठीक है। अच्छा, और इसकी खासियत है कि ये पन्ना नेशनल पार्क का लाइफलाइन भी कहा जाता है, but at the same time जब बारिश ज़्यादा हो जाता है तो पन्ना नेशनल पार्क को ये बिल्कुल डुबो देता है, बहुत सबमर्ज कर देता है। तो KEN RIVER के पास काफ़ी पानी है, ठीक है, तो इसीलिए केन का पानी डाइवर्ट किया जाएगा बेटवा रिवर में। बेटवा रिवर का पानी बहुत ख़त्म हो रहा है क्योंकि उसके साइड में बहुत ज़्यादा सिटीज़ भी है, इंडस्ट्रीज़ भी है, तो उसका पानी ख़त्म होता जा रहा है। तो सोचा जा रहा है कि केन का पानी डाइवर्ट किया जाए आपका बेटवा रिवर में। उसको कहते हैं आपका river interlinking project, Ken Betwa river interlinking project. Detail में हम देखेंगे, टेंशन मत लो, ठीक है। ये दो फैक्ट्स हो गई। अब तीसरा फैक्ट है आपका एक फोर्ट है, अजयगढ़ फोर्ट। ये चंदेला रूलर्स के, के टाइम पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फोर्ट था, ठीक है। ये लेटर ब्रिटिशर्स को पास हो गया था, उसके बाद इंडियन गवर्नमेंट के हाथ में आ गई है। अब ये एक अच्छा सा टूरिस्ट स्पॉट है। अच्छा, इसकी एक, इसकी छः सात ट्रिब्यूटरीज है, ठीक है। सुनार, ठीक है, सुनार सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है। फिर है बाना, पूर्णा, उर्मिला, मिदासन, यारमा, श्यारमी एंड कोपरा। इन सबको उतना कुछ याद करने की ज़रूरत है नहीं क्योंकि आपसे इतना कुछ रटा नहीं जाएगा। सुनार याद रखना ही होगा, सुनार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है आपका KEN RIVER का, ठीक है। बाकी बरना, पूर्णा, फिर उर्मिला, ये सब रटना है तो रट लो, बट कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, कहीं से भी आजकल क्वेश्चन पूछा जाता है, जॉब्स है नहीं, ठीक है। तो आपको एक एज चाहिए तो फिर आप ये ट्रिब्यूटरी सबके सब रट लो। और पर मोस्ट इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है आपका सुनार। तो ये है आपका अगेट, ठीक है, अगेट यानी कि शाहजहाँ स्टोन। ये है आपका कौन सा पन्ना नेशनल पार्क का पिक्चर। और ये है अजयगढ़। अजयगढ़ एक फोर्ट है, एक किला है जो आपका पन्ना रिवर के तट पर है। पन्ना रिवर के तट पर नहीं, यह है जैसे कि पन्ना रिवर, ठीक है, उसके साइड में एक माउंटेन रेंज है, ठीक है, उसके ऊपर बसा हुआ है आपका अजयगढ़ का फोर्ट। चलिए अब एक दो चीज़ और देख लेते हैं इसके बारे में, रिवर के बारे में। अब हमें देखना है वाटरफॉल्स, जलप्रपात कौन-कौन से हैं। सबसे पहले है आपका पांडव वाटरफॉल्स। पांडव वाटरफॉल्स आपका आता है पन्ना नेशनल पार्क के अंदर, ठीक है, पन्ना डिस्ट्रिक्ट में ही पन्ना नेशनल पार्क के अंदर। इसका हाइट है 30 मीटर। और पांडव नेशनल और पांडव वाटरफॉल्स के पास ही है आपका पांडव केव्स, ठीक है। दो इंपॉर्टेंट जगह है, एक तो है पांडव वाटरफॉल्स और उसी के पास में है पांडव केव। यही मान्यता है कि पांडव जब वनवास काट रहे थे तो वो यहीं आसपास घूम रहे थे, भटक रहे थे और थोड़े दिन के लिए यहाँ पे रहे थे। तो वहाँ पे 5 केव्स हैं और 5 केव्स एक्चुअली पचमढ़ी में भी है, ठीक है, 5 टेम्पल्स भी है पचमढ़ी में।
तो यहाँ पे पांच केव्स हैं और यहाँ पे पांडव वाटरफॉल भी है और उसी के साइड में घता नाम पर एक वाटरफॉल है, ठीक है। पांडव वाटरफॉल्स के पास में ही है घता नामक वाटरफॉल। ये दोनों आपका पन्ना नेशनल पार्क के पास ही है। और थोड़ा सा अगर दूर जाओगे तो फिर आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट वाटरफॉल जो पन जो आपका KEN RIVER है उसके ऊपर जो बनता है वो है रने वाटरफॉल। रने वाटरफॉल है छतरपुर में, ये याद रखना, छतरपुर में। ये दोनों है पंडा पांडव और घता वाटरफॉल, वो है पन्ना नेशनल पन्ना डिस्ट्रिक्ट में, पन्ना ज़िले में या पन्ना नेशनल पार्क के अंदर। और रने वाटरफॉल है आपका छतरपुर में, ठीक है। अब इसके दो तीन नाम से जैसे दीपावती, कर्णावती, कैनस, शनावती, सुक्तिमती, तो ये भी आप रट लो तो अच्छा है। तो यही था KEN RIVER के बारे में, ठीक है। और इसमें इतना कुछ ज़्यादा कुछ है नहीं। अगर आपको डिटेल में देखना है तो बेस्ट है आपको केन बेतवा लिंकिंग प्रोजेक्ट के बारे में जो मैं सिखाऊंगा वो वीडियो देखना होगा। और अभी आ रहा है आपका थ्री डी व्यू, ये बिल्कुल देख के जाइए, बड़ा मज़ा आएगा। चलिए अब हम देखने वाले हैं three D view KEN RIVER के बारे में। तो सबसे पहले हम देखना है कि KEN RIVER स्टार्ट होता है आपका कटनी जिला से, ठीक है। तो ये है आपका कटनी जिला, तो यहाँ से टेक्निकली आपका KEN RIVER स्टार्ट होता है। अगर आप पूछो कि, कि एग्जैक्ट ओरिजिन प्लेस कहाँ पे है, कैसे है, तो ये थोड़ा दिखाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि हर रिवर का ओरिजिन एक पर्टिकुलर प्लेस से दिखाना इम्पॉसिबल है, क्योंकि आपका जो भी रिवर होता है वो बहुत सारे छोटे-छोटे जो रिवर्स होते हैं, बहुत छोटे-छोटे जो स्ट्रीम्स होते हैं, उससे जाके बनती है। तो यहाँ से एक्चुअली गूगल अर्थ दिखा रहा है कि यहाँ से आपका जो है KEN RIVER स्टार्ट हो गया है, ठीक है। उससे पहले वो कुछ सुनरी नाम का कुछ छोटा सा रिवर बता रहा है, बट यहाँ से आपका KEN RIVER स्टार्ट हो गया है। तो ठीक है, ये है आपका KEN RIVER। अब KEN RIVER आगे बढ़ रहा है तो ये है आपका कटनी ज़िला। अब थोड़ी ही देर में ये अभी मिलने वाला है, कहाँ पे, कहाँ पे घुसने वाला है, ये जाएगा सीधे आपका पन्ना डिस्ट्रिक्ट में, पन्ना ज़िले में, ठीक है। तो ये है आपका KEN RIVER। अब ये KEN RIVER आगे जा रहा है, ठीक है, ये KEN RIVER अब आगे जा रहा है, ठीक है, बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे अभी आगे जा रहा है। अब इसकी एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी आ रही है, वो है सुनार रिवर, ठीक है। सुनार रिवर ये है, आपको दिख रहा है, ठीक है, ये इसकी ट्रिब्यूटरी है। तो ये है आपका KEN RIVER और ये है सुनार रिवर, ठीक है। KEN RIVER की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है सुनार रिवर, ठीक है। अब सुनार रिवर यहाँ पे आके मिल गई, ठीक है, टेक्निकली पन्ना में ही आके मिल जाती है KEN RIVER से सुनार रिवर। अच्छा ठीक है, अब हम जा रहे हैं नॉर्थ साइड, ठीक है, नॉर्थ साइड जा रहे हैं। तो होता क्या है कि यहाँ पे एक और ट्रिब्यूटरी आ गई है उसकी, ठीक है। अब इसकी भी जो आम रिवर है वैसे ही बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज होती हैं, कुछ छोटी कुछ बड़ी। तो ये छोटी सी ट्रिब्यूटरी है तो उतने कुछ याद करने लायक नहीं है। अब हमें जाना है सीधे पन्ना नेशनल पार्क में, ठीक है। तो आपका ये है KEN RIVER। अब हम जा रहे हैं पन्ना नेशनल पार्क में। तो बेसिकली ये एरिया है आपका बुंदेलखंड का पठार, ठीक है। बुंदेलखंड का पठार यानी कि बुंदेलखंड का प्लेट्यू, ठीक है। ये है आपका बुंदेलखंड का प्लेट्यू, ठीक है। ये पूरा है आपका बुंदेलखंड का प्लेट्यू। तो ये हुआ। अब धीरे धीरे हम आने वाले हैं कहाँ पे, ये है आपका पन्ना का नेशनल पार्क, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है MPPSC के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। एनीवे, तो ये है आपका कौन सा पन्ना नेशनल पार्क। तो और ये है आपकी KEN RIVER, और KEN RIVER टेक्निकली इसके बीचों बीच से निकलता है, पन्ना रिवर पन्ना नेशनल पार्क के बीचों बीच से निकलता है। और इसको सही कहा गया है, KEN RIVER आपका पन्ना नेशनल पार्क का लाइफलाइन है, क्योंकि KEN RIVER के बिना ये एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, ठीक है। इतनी हरियाली देख रहे हो, ये आपका KEN RIVER की वजह से ही है, ठीक है। और पन्ना नेशनल पार्क तो आप थोड़ा बहुत आइडिया होगा, टाइगर है यहाँ पे, घड़ियाल है, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, ठीक है। और नेशनल पर्सपेक्टिव से भी और एमपी के पर्सपेक्टिव से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये है आपकी KEN RIVER। अच्छा, अब क्या, अब ये KEN RIVER आगे बढ़ेगा, ठीक है। तो ये है आपका पन्ना नेशनल पार्क। तो यहाँ पे कहीं आपका आने वाला है क्या, एक जगह है, वो है आपका पांडव केव्स, पांडव केव्स और आपका पांडव वाटरफॉल। पांडव केव्स और पांडव वाटरफॉल के पास है आपका घता केव्स, ठीक है, घता, I am sorry, घता वाटरफॉल। अब उसको दिखाना इसमें बहुत मुश्किल है क्योंकि वो बहुत छोटा है, वो बिल्कुल घटिया सा दिखेगा, उतना बड़ा मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि मैं यूजली वाटरफॉल्स दिखाता हूँ हर थ्री डी व्यू में, बट इसमें थोड़ा दिखाना ठीक नहीं रहेगा, ठीक है। तो मैं इसको अवॉइड कर रहा हूँ। तो आपको बस मान के चलना है कि यहाँ पे ये जो पन्ना नेशनल पार्क है वहाँ पे है आपका कौन सा पांडव केव्स और पांडव वाटरफॉल, और उसके साथ है घता वाटरफॉल, ठीक है। चलिए अब हम चलने वाले हैं कहाँ पे, अब मैं दिखाने वाला हूँ अजयगढ़ नाम का एक फोर्ट, ठीक है। हमें जाना है अजयगढ़ नाम का एक फोर्ट। तो ये है आपका कौन सा KEN RIVER, ठीक है। ये है आपका KEN RIVER, ठीक है। ये है आपकी KEN RIVER और ये आपकी हुई विंध्याचल की माउंटेन्स, ये अभी भी विंध्याचल की माउंटेन्स ही है, ठीक है। अब हमें देखना है कहाँ पे अजयगढ़ का फोर्ट, अजयगढ़ का फोर्ट। ये चंदेला रूलर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट फोर्ट था और यहीं कहीं पे है आपका अजयगढ़ का फोर्ट। तो मैं दिखाता हूँ अजयगढ़ का फोर्ट। तो ये है आपका अजयगढ़ का फोर्ट, ठीक है। यहाँ पे है आपका अजयगढ़ का फोर्ट।
ये देख रहे हो ना, ये थोड़ा सा छोटा सा तालाब देख रहे हो ना, ये है आपका अजयगढ़ का फोर्ट। अब प्रॉब्लम क्या है कि ये जो मैप्स के सामने जो ह्यूमन ने जो बनाया है, जैसे आपका बिल्डिंग्स हुआ, ये सब बहुत छोटा ही दिखेगा, ठीक है। ये बना हुआ है आपका फोर्ट, अजयगढ़ का फोर्ट, और ये टेक्निकली आपका मतलब विंध्याचल हिल रेंजेस उसी का ही पार्ट है, उसी के ऊपर ही बना हुआ है। तो ये है आपका अजयगढ़ फोर्ट, और यहाँ पे अजयपाल टेम्पल भी है, वो उतना कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो ये है आपका फोर्ट यहाँ पे, ठीक है। तो एक और बार गोल घुमाता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ कहाँ पे है आपका पन्ना रिवर। तो पन्ना रिवर आगे है, ठीक है। तो ये है आपकी पन्ना रिवर। तो ऑब्वियस सी बात है, अजयगढ़ फोर्ट वालों को जब पुराने काल में यहीं से पानी मिलता था पन्ना रिवर से। तो ये है आपकी पन्ना रिवर, और पन्ना रिवर अब आगे जा रहा है, ठीक है। अब आपको देखने लायक चीज़ें हैं कि यहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है। अभी यहाँ पे इस एरिया में पानी बहुत ज़्यादा कम है। और I am sorry, मैंने पन्ना रिवर बोला, KEN RIVER, ओके। तो KEN RIVER, पन्ना नाम की एक रिवर भी है, ठीक है। अगर आपको पता नहीं हो, पन्ना नाम की एक रिवर भी है। तो मैंने एक्चुअली अभी थोड़ा गलत बोला, वो ये है KEN RIVER, पन्ना रिवर नहीं है, ठीक है। अब आप थोड़ा देख ही रहे हो कि ये है आपका मध्य प्रदेश और ये है आपका उत्तर प्रदेश, ठीक है। ये बेसिकली अभी बाउंड्री पे है। अब आपको जाना है कहाँ पे, बिल्कुल एंड पे, ठीक है। अब हम जाएंगे सीधे एंड पे। एंड कहाँ पे है? एंड है आपका कहाँ पे, यमुना। तो हम अब जाने वाले हैं यमुना की ओर। तो यमुना से ये कहाँ जाके मिलता है? यमुना से ये जाके मिलता है आपका यूपी में। तो ये है अभी तो फ़िलहाल आपका कौन सा, क्या कहते हैं, Panna river, I am sorry Ken river. मैं बार बार पन्ना रिवर ही बोलता जा रहा हूँ, सॉरी, ठीक है। तो ये है आपकी KEN RIVER, और यहाँ पे ये जो देख रहे हो, यही चीज़ मैं दिखाना चाहता था, ये है आपकी बेटवा रिवर, ठीक है। बेटवा और आपकी जो KEN RIVER है दोनों स्टार्ट होता है आपका मध्य प्रदेश में, बट ख़त्म जाके होता है दोनों यूपी में, यमुना में, ठीक है। तो ये है आपकी बेटवा रिवर, ठीक है। ये देख रहे हो ना, ये है आपकी बेटवा रिवर, ठीक है। ये है आपकी घूम फिर के आ रही है बेटवा रिवर। अच्छा, बेटवा रिवर हमीरपुर में मिल जाती है यमुना से, और ये है आपकी यमुना रिवर, ठीक है। ये है आपकी बेटवा रिवर, ये है आपकी यमुना रिवर, और यहाँ पे है आपका पन्ना रिवर, ठीक है। I am sorry Ken river, पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, बार बार मैं इसको पन्ना रिवर कह देता हूँ। तो ये है KEN RIVER, ठीक है। तो ये है बेटवा रिवर, ये है यमुना रिवर और ये है KEN RIVER। तो थोड़ा आइडिया होगा आपको केन और बेटवा इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट के बारे में, ठीक है। तो वो यहाँ से बनेगा, ठीक है। टेक्निकली वो बनेगा यहाँ पे, कौन सा, अब थोड़ा सा आपको कॉन्सेंट्रेट करना होगा, ठीक है। तो वो यहाँ पे बनेगा, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक, जहाँ पे है आपका पन्ना नेशनल पार्क, उसके अंदर से जाके निकलेगा और वो काफ़ी एरिया पन्ना नेशनल पार्क को सबमर्ज कर देगा अनफॉर्चुनेटली। एनीवे, जो भी हो, तो ये है आपकी यमुना रिवर और आपकी जो ब-, KEN RIVER है वो आके मिल गई है यमुना रिवर से, ठीक है। ये देख रहे हो, ये है KEN RIVER और वो या जाके मिल चुका है यमुना रिवर से। बस बढ़िया, इतना ही था।